नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। 677 साल बाद बना अद्भुत शुभ संयोग, धनतेरस दीपावली के दिन गाय को खिला दें ये एक छोटी सी चीज़, रोड़पति से करोड़पति होने से कोई नहीं रोक सकता। दोस्तों, धनतेरस दीपावली का महापर्व, गौ माता को खिला दें ये एक छोटी सी चीज़, ज़िंदगी भर रहेंगे माला माल। माँ लक्ष्मी दोनों हाथों से लुटाएँगी धन, गरीबी भूल जाएगी घर का रास्ता। दोस्तों, दीपों का त्यौहार दीपावली हर वर्ष कार्तिक मास की अमावस्या को मनाया जाता है। इस बार यह दीपावली का पर्व 24 अक्टूबर दिन सोमवार को है। दीपावली पर भगवान श्री गणेश माँ लक्ष्मी की पूजा की जाती है। दीपावली पर भगवान श्री गणेश माँ लक्ष्मी का पूजन करने से घर में सुख समृद्धि और शांति का वास होता है। तरक्की के नए मार्ग खुलते हैं। दोस्तों, इस बार दीपावली पर सर्वार्थ सिद्धियोग, अमृत सिद्धियोग के साथ साथ कई शुभ संयोग एक साथ बन रहे हैं। इसलिए इस दीपावली पर बुध ग्रह वक्री अवस्था में रहेंगे और गुरु ग्रह यानी कि बृहस्पति ग्रह वक्री अवस्था में और शनि ग्रह, तीन ग्रह वक्री अवस्था में रहेंगे और कुछ दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं और पूरे 677 साल बाद ऐसा दुर्लभ शुभ संयोग इस बार के धनतेरस और दीपावली पर बन रहा है, जिसके कारण इस दिन माँ लक्ष्मी और गणेश जी का पूजन करें तो विशेष लाभ होगा। शुभ मुहूर्त इस दिन दीपावली का जो होगा, शाम को आपको यानी कि पाँच बजे से, शाम पाँच बजे से लेकर के आप रात्रि दस बजे तक इस दिन माता लक्ष्मी की पूजा कर सकते हैं, भगवान गणेश जी की पूजा करें। दीपावली पर आप अपने व्यवसाय स्थल पर पूजन करें और दोपहर भी आप कर सकते हैं, अभिजीत मुहूर्त में कर सकते हैं, दोपहर ग्यारह बज के छत्तीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के अड़तीस मिनट तक कर सकते हैं या फिर एक बजे के अंदर अंदर कर लें। दीपावली पर निषेध काल यानी कि जो माँ काली के अर्धरात्रि के समय पूजन करने का शुभ मुहूर्त है, रात्रि ग्यारह बज के उनतालीस मिनट से रात्रि बारह बज के इकतीस मिनट तक का जो समय है, इस समय भी आप करें। दीपावली से दो दिन पहले धनतेरस का पर्व मनाया जाता है। इस बार धनतेरस का पर्व 22 अक्टूबर को है। 22 अक्टूबर यानी कि शनिवार के दिन है और शनिवार के दिन इस दिन धनतेरस का पर्व प्रदोष भी व्रत है और धनतेरस का पर्व भी है। और उसके अगले दिन चूँकि नरक चतुर्दशी हो जाएगी, इसलिए 22 अक्टूबर के दिन ही आप धनतेरस मनाएँ और इसी दिन भगवान धन्वंतरी का पूजा करें, कुबेर जी की पूजा करें, माँ लक्ष्मी की पूजा करें। इस दिन भगवान धन्वंतरी के साथ साथ कुबेर माता लक्ष्मी की पूजा करने से विशेष लाभ होता है। धनतेरस के दिन प्रदोष काल जो रहता है वो शुभ रहता है और इस बार भी 22 अक्टूबर के ही दिन है। इस बार धनतेरस पर्व के पूजन का शुभ मुहूर्त रहेगा 22 अक्टूबर को शाम छः बजकर सत्रह मिनट से रात्रि आठ बजकर उनचास मिनट तक रहेगा। इस बार धनतेरस पर कई शुभ योग बन रहे हैं। सर्वार्थ सिद्धि योग, अमृत सिद्धि योग का निर्माण हो रहा है। माँ लक्ष्मी के पूजन के इन पाँच दिनों का यह पर्व धनतेरस से शुरू होता है और भाई दूज तक चलता है। धनतेरस पर खरीदारी करने का विशेष महत्व होता है। शास्त्रों में बताया गया है कि धनतेरस पर जो भी वस्तु खरीदी जाती है उसमें तेरह गुना ज़्यादा वृद्धि हो जाती है। शास्त्रों के अनुसार माँ लक्ष्मी जी की कृपा प्राप्त करने के लिए धनतेरस और दीपावली का पर्व विशेष महत्व रखता है। इन दिनों माँ लक्ष्मी जी की कृपा के साथ साथ माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए कुछ उपाय भी अवश्य ही करने चाहिए। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको धनतेरस दीपावली के दिन इस महापर्व पर माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने वाला शास्त्रों में बताया गया एक बहुत ही आसान और अचूक एवं असरकारी उपाय बताने जा रहे हैं। इस उपाय को अगर करते हैं तो निश्चित तौर पे आपकी सारी मनोकामना माता लक्ष्मी पूरी करेंगी। इस उपाय को करने से धन की देवी माँ लक्ष्मी की असीम कृपा प्राप्त होती है और धन संबंधित समस्याएँ दूर हो जाती है। दोस्तों, अगर आपको अपने कार्यों में किसी भी प्रकार की रुकावटें आती है या फिर धन की हानि होती है, बनते हुए कार्य बिगड़ जाते हैं या फिर आप अपने धन में दुगना चौगुना तेरह गुना वृद्धि करना चाहते हैं तो आप धनतेरस दीपावली के इस अवसर पर माँ लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए ये आसान एवं असरकारक और सटीक उपाय ज़रूर करें। इस उपाय को करने से माँ लक्ष्मी के साथ साथ धन के देवता कुबेर जी, भगवान गणेश जी की कृपा प्राप्त होती है। उपाय करने के लिए आपको सबसे पहले यानी कि सूर्य उदय से पहले स्नान ध्यान ज़रूर कर लेना चाहिए। लेकिन दोस्तों, अगर आप सच्चे भक्त हैं माता लक्ष्मी जी से, माता लक्ष्मी से अगर आप प्यार करते हैं तो आप इस वीडियो को ज़रूर अपने दोस्तों को भी शेयर ज़रूर करिएगा और एक लाइक तो बनता है। दोस्तों, बताना चाहेंगे कि सबसे पहले सूर्य उदय से पहले नहा धोकर स्वच्छ होकर आप स्वच्छ वस्त्र धारण करें। उपाय करने के लिए इस दिन आपको लाल, पीला या फिर गुलाबी रंग के वस्त्र पहने। भूल कर भी आप धनतेरस और दीपावली के दिन ना तो काले रंग के वस्त्र खरीदे और ना ही इस दिन पहने। और इस दिन फिर आप विधिवत यानी कि माँ लक्ष्मी जी की, गणेश भगवान की और धनवंतरी कुबेर जी की पूजा करें। पूजा करने के बाद फिर आप माँ लक्ष्मी जी के ओम महालक्ष्मी देवो नमो नमः, ओम महालक्ष्मी नमः, यानी दो में से कोई भी मंत्र करें, ओम महालक्ष्मी नमः या फिर ओम महालक्ष्मी देवो नमो नमः, इस मंत्र का आप एक सवा आठ बार जाप करें, ज़्यादा से ज़्यादा जाप करें। फिर आप यानी कि घर में आपको जो रोटी बनाने वाला आटा है वो आटा ले लें और आप थोड़ा सा आटा ले करके फिर आप क्या करें कि इसकी एक रोटी बनाएँ शुद्ध जल से गूंद कर, यानी कि इसको मड़ करके एक रोटी बनाएँ और किसी पात्र में इसे माता लक्ष्मी के सामने रख दें। और माता लक्ष्मी को इस दिन आप दीपावली और धनतेरस के दिन आप चाहें तो खीर का भी भोग लगा सकते हैं। गुड़ मिश्री उनके पास रखें, माता जी को लाल पुष्प वगैरह अर्पित करें इस दिन और लाल फल लाल पुष्प अर्पित करें और अंगूर वगैरह सब कुछ अर्पित करें, अनार वगैरह अर्पित करें, फल वगैरह अर्पित करें। भोग में गुड़ घी का लगाएं, थोड़ा सा खीर का भोग लगाएं माता को और आप उनके पास दो लौंग दो इलायची भी जरूर रख दें भोग के रूप में।
फिर आप इस रोटी में आप थोड़ा सा गुड़, थोड़ी से घी और थोड़े से मिश्री और थोड़े से जो खीर आपने बनाए है इस रोटी में रख लें। और आप जो माता जी को लौंग अर्पित किए हैं तो उसमें से एक लौंग और एक इलायची इस रोटी में रखकर और ले जाकर आप गौ माता को अपनी मनोकामना बोलते हुए, माता लक्ष्मी का स्मरण करते हुए और अपनी विशेष मनोकामना, जो भी आपकी मनोकामना, उस मनोकामना को ज़रूर बोलिए और अपने दाहिने हाथ से गौ माता को ज़रूर ये रोटी खिला दें। और फिर तीन बार परिक्रमा करें, उनके सामने पैरों को आप साष्टांग प्रणाम करें। दूर से ही करें लेकिन प्रणाम करें। और अगर नज़दीक है गाय गौ माता तो आप नज़दीक से जाकर प्रणाम छू भी सकते हैं। और फिर अपनी मनोकामना फिर से बोलिए। देखिए कैसे आपके 24 घंटे के अंदर मनोकामना पूरी होती है। 24 घंटे के अंदर आपकी सारी मनोकामना पूरी हो जाएगी। माँ लक्ष्मी कृपा बरसेगी, धन धान में बरकत होगी, चारों दिशाओं से धन आने के रास्ते खुल जाएंगे। जो रुकावटें, जो परेशानियां हैं जीवन की, वो सारी परेशानियां आपकी छूमंतर हो जाएगी। तो आपको धनतेरस और दीपावली के दिन गाय को इस तरह से ये एक रोटी खिलाएं। इस दिन आप के घर में जो पहली रोटी बने, ध्यान रखिए दोस्तों, वीडियो को पूरा देखना। यानी इस दिन जो पहली रोटी बने उस रोटी को आपको ज़रूर गाय को खिला देनी है। और उसमें अगर चाहें तो गुड़ घी आप डाल के भी खिला सकते हैं, या फिर आपके पास नहीं है तो आप ऐसे रोटी खिला लें, लेकिन रोटी में थोड़ा सा गुड़ या घी या थोड़े सा शक्कर ही डाल के ज़रूर खिला दें। या फिर आपको चाहें तो एक लौंग या एक इलायची ही रखकर आप गौ माता को ज़रूर खिला दें। इस दिन एक मुट्ठी घास ले लें और घास में एक रोटी रख लें, एक इलायची, एक लौंग रख लें और उसमें आपको थोड़ा सा गुड़ रख लेना है। अगर घी है तो घी भी थोड़ा सा रख लें और आपको ले जाकर गौ माता को खिला दें। अपनी मनोकामना बोलते हुए समस्त मनोकामनाओं की पूर्ति होगी। माँ लक्ष्मी कृपा से आपके घर में धन दौलत की बरसात हो जाएगी, चारों दिशाओं से धन आने लगेंगे। दोस्तों, धनतेरस और दीपावली के दिन गौ माता को ये एक छोटी सी खिला देने से आपकी समस्त मनोकामनाओं की पूर्ति होती है। इस दिन जैसे कि अगर आप जो फल वगैरह आप माता को चढ़ाएंगे तो उसका भी प्रसाद के रूप में थोड़ा थोड़ा भाग अगर आप काट के इस रोटी में रख के यानी कि आप गौ माता को खिला दें तो माता रानी शीघ्र प्रसन्न होती है और माँ लक्ष्मी जी शीघ्र आपके घर में दौड़ी दौड़ी चली आती हैं। कभी भी धन की कमी नहीं होती है, चारों दिशाओं से लाभ होता है और जीवन में सुख समृद्धि आती है। माँ लक्ष्मी कृपा से धन दौलत में वृद्धि होती है, कारोबार चलता है, नौकरी मिलती है, हर प्रकार की समस्याएं दूर हो जाती है। जो भी आपके मन में मनोकामना है, धन को लेकर है, कारोबार को लेकर है, संतान को लेकर है, वैवाहिक जीवन को लेकर है, समाज में मान सम्मान को लेकर है, नौकरी में यश प्राप्ति को लेकर है, कोई भी आपकी मनोकामना हो जरूर बोलें। आपकी मनोकामना गौ माता कृपा से, माँ लक्ष्मी कृपा से जरूर पूर्ण होगी। तो इस बार के धनतेरस और दीपावली के दिन अद्भुत संयोग बन रहे हैं, जिसके कारण अगर आप गाय को ये चीज़ खिला देते हैं तो समस्त मनोकामनाओं की पूर्ति होगी। दोस्तों, अगर आप सच्चे भक्त हैं, माता रानी के, माता लक्ष्मी से प्यार करते हैं तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करिए, एक लाइक तो बनता है, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। कमेंट में लिखेगा जय माँ लक्ष्मी।